दोस्तों, इस वीडियो में बात करने वाले हैं अडानी पावर के बारे में। अडानी पावर के अंदर आज भी आपको लोअर सर्किट देखने को मिला है। साथ ही साथ यहाँ पर एक्सपायरी के दिन, यानी कि मंथ की एक्सपायरी के दिन आपको कुछ बड़े टारगेट यहाँ पर देखने को मिल सकते हैं अडानी पावर के अंदर। सारी चीज़ों को कंप्लीट यहाँ पर एनालिसिस करेंगे। उसके पहले अगर आज के हम इंडाइसिस की तरफ नज़र मारें तो इंडियन इंडाइसिस के अंदर आज आपको वापिस सारी चीज़ें नेगेटिव ही देखने को मिली, लेकिन मार्केट क्लोज होने तक हमें सेंसेक्स यहां पर 21 पॉइंट की तेजी इसके साथ बंद होते हुए देखने को मिला। लेकिन उसी के अगेंस्ट निफ्टी 50, निफ्टी बैंक और निफ्टी मिड कैप को अगर हम यहां पर देखें तो सभी हमें यहां पर वीक देखने को मिले। और इन्हीं सबके साथ अगर अडानी पावर की भी बात करी जाए तो अडानी पावर के अंदर आज के दिन भी आपको लोअर सर्किट लगते हुए देखने को मिला, यानी कि आज पांचवा दिन हो गया है, यानी कि पूरे वीक में आपको अडानी पावर के अंदर लोअर सर्किट ही देखने को मिला है, जिसके कारण यहां पर जितने भी रिटेल इन्वेस्टर हैं जिन्होंने अडानी पावर के शेयर्स को अपने पोर्टफोलियो में ऐड कर रखा है वो अपनी पोजीशंस को इस टाइम पर स्क्वायर ऑफ नहीं कर पा रहे हैं। जैसा कि आप देखेंगे कि अडानी पावर के अंदर भी आपको सेल की क्वांटिटी काफ़ी ज़्यादा यहां पर देखने को मिल रही है। इसी सबके बीच में आज की बात अगर करी जाए तो अडानी पावर में भी आज बाजार खुलते ही आपको लगभग 4.9% तक की गिरावट आ गई, जिसके बाद शेयर्स में लोअर सर्किट लग गया। अभी अडानी पावर के शेयर की कीमत आपको एक सौ चौदह रुपये देखने को मिल रही है। इसी के साथ अगर अडानी ट्रांसमिशन की भी बात करी जाए तो अडानी ट्रांसमिशन के शेयरों में भी आपको पाँच परसेंट तक की गिरावट आई, जिसके बाद आज अडानी ट्रांसमिशन के अंदर भी आपको लोअर सर्किट देखने को मिला। अडानी ट्रांसमिशन की शेयर प्राइस अभी के टाइम पर आपको बारह सौ चालीस रुपये पंद्रह पैसे देखने को मिल रही है। और इन्हीं सब के बीच में अडानी ग्रुप के तीसरे शेयर्स जिसके अंदर आज के दिन आपको लोअर सर्किट देखने को मिला, जिसमें अडानी टोटल गैस के शेयर में भी आज आपको लगभग पाँच परसेंट की तेजी गिरावट देखने को मिली, जिसके बाद में इसकी शेयर प्राइस लगभग बारह सौ अट्ठावन रुपये पर ट्रेड कर रही है। चलिए अब बात कर लेते हैं अडानी पावर के प्राइस परफॉर्मेंस के बारे में। तो जैसा कि मैंने आपको कहा कि पूरे वीक में आपको अडानी पावर के अंदर यहां पर कंटिन्यूसली लोअर सर्किट देखने को मिले, जिससे इसकी शेयर प्राइस लगभग बाईस परसेंट से लेकर साढ़े बाईस परसेंट तक डिक्लाइन हो गई है। और इस टाइम पर जिस भी शेयर होल्डर्स ने अडानी पावर के अंदर यहां पर हाई हाई वैल्यूएशन पर एंट्री ले रखी है, यानी कि 160 के लेवल से, 140 के लेवल से, 150 के लेवल से एंट्री ले रखी है, उनको बहुत ज़्यादा यहाँ पर लॉस हो रहा है। लेकिन जब तक अडानी पावर का शेयर लोअर सर्किट से बाहर नहीं आता है तब तक आप अपनी पोजीशंस को तो यहाँ पर स्क्वायर ऑफ नहीं कर पाएंगे। साथ ही साथ अब जो अडानी पावर के लेवल्स निकल कर आ रहे हैं वो सौ रुपये से भी कम के लेवल्स यहाँ पर निकल कर आ रहे हैं, यानी कि डेफिनेटली ये आपके लिए थोड़ी सी नेगेटिव न्यूज़ हो सकती है।
लेकिन हमारा काम है आपके साथ सारी जेन्युइन न्यूज़ पहुंचाना। अगर हम अडानी पावर के अगर यहाँ पर वॉल्यूम बेस्ड काम की तरफ भी नज़र माने तो आज के दिन भी सिर्फ 21 लाख क्वांटिटी आपको ट्रेड होते हुए देखने को मिली है, लेकिन उसके बाद से शेयर लोअर सर्किट में आ गया, जिसके बाद से बिल्कुल भी Trading यहाँ पर नहीं हो पाई है। चलिए अब बात कर लेते हैं कि एक्सपायरी क्यों है जरूरी। जी हाँ दोस्तों, एक्सपायरी के दिन ऐसा क्या बड़ा हो सकता है। तो सीएनआई रिसर्च लिमिटेड ने यहाँ पर कुछ एम स्टेटमेंट यहाँ पर डिक्लेयर किए हैं, जिसमें सीएमडी किशोर ओसतवाल ने कहा है कि निवेशकों को फ्यूचर एंड ऑप्शन की एक्सपायरी तक इंतजार करना चाहिए, यानी कि एफ एंड ओ की एक्सपायरी यहाँ पर 24 तारीख के दिन है, तब तक यहाँ पर वेट करने की सलाह दी गई है। उन्होंने कहा है कि जिन लोगों के पास अडानी ग्रुप की कंपनियों के शेयर हैं उन्हें फिलहाल होल्ड करना चाहिए। 24 तारीख के बाद इसके भाव में थोड़ा-थोड़ा सुधार होने की संभावना है। वहीं जो निवेशक शेयर खरीदना चाहते हैं उन्हें 22 से 23 जून के आसपास इन ग्रुप की कंपनियों के शेयर्स खरीदने चाहिए। लेकिन मैं यहां पर पर्सनल आपको ओपिनियन देना चाहूंगा कि अडानी ग्रुप्स के अंदर इनके सभी शेयर्स के अंदर जब तक आपको कुछ बड़े मूवमेंट, कुछ बड़ी खबर आते हुए देखने को नहीं मिलती है, तब तक आप इस ग्रुप से थोड़ा सा यहाँ पर दूरी बनाए रखें, क्योंकि अगर आप इस गिरावट में फंस जाते हैं तो डेफिनेटली आप यहाँ पर अपनी कैपिटल्स को बहुत ज़्यादा यहां पर हद तक खो सकते हैं। इसी के बीच में जानी मानी एक और brokerage firm SMC global securities के वाइस चेयरमैन और मैनेजिंग डायरेक्टर महेश सी गुप्ता ने भी यहां पर एक स्टेटमेंट डिक्लेयर किया है, जिसमें सोमवार को आई रिपोर्ट पर अडानी समूह और एनएसई द्वारा जो क्लेरिफिकेशन दिया जा चुका है, इसके बावजूद अडानी ग्रुप की कंपनियों के शेयर्स लगातार गिर रहे हैं। ऐसे में जो यहां पर इन्वेस्टर हैं उनको वेट एंड वॉच की रणनीति अपनाना चाहिए, यानी कि अगर आप अडानी ग्रुप्स के शेयर्स के अंदर फ्रेश पोजीशंस बनाना चाहते हैं या फिर यहां पर स्क्वायर ऑफ करना चाहते हैं या फिर अगर आपने पोजीशंस बनाए रखी है तो आप यहां पर अपनी पोजीशंस को लेकर बहुत ज़्यादा कंफ्यूज्ड हैं कि आपको इस लेवल पर प्रॉफिट बुक कर लेना चाहिए या फिर कुछ समय के लिए और इंतजार करना चाहिए। तो अगर एक्सपर्ट्स की माने तो उन्होंने यहां पर अभी सिर्फ आपको वेट एंड वॉच करने का ऑप्शन दिया है। साथ ही साथ रिटेल इन्वेस्टर्स को यहाँ पर जो वो जोखिम ले रहे हैं यानी कि रिस्क ले रहे हैं उसमें स्टॉप लॉस लगाकर रखना चाहिए। हालांकि ज़्यादा घबराने की ज़रूरत नहीं है, ग्रुप की कंपनियों के शेयर्स कंसोलिडेशंस के चरण से गुजर रहे हैं, लेकिन पिछले 3 से 4 दिनों के अंदर जो यहाँ पर 3 मेन शेयर्स है अडानी ग्रुप के, जिसमें अडानी पावर ले लो या फिर साथ ही साथ में अडानी के और भी 2 शेयर्स जिनके अंदर आपको कंटिन्यूसली लोअर सर्किट देखने को मिल रहा है, वहां पर थोड़ी सी स्थिति पैनिक क्रिएट करने जैसी बन रही है। अगर अडानी पावर के अंदर मंडे के दिन यहां पर लोअर सर्किट से शेयर बाहर आता है तो डेफिनेटली आपको यहां पर कुछ चेंजेस देखने को मिल सकते हैं, कुछ वॉलेटिलिटी शेयर्स के अंदर देखने को मिल सकती है, लेकिन ओवरऑल जितनी भी सारी यहाँ पर न्यूज़ है वो सारी फेवर में यहाँ पर हमें आती हुई देखने को नहीं मिल रही है। तो अगर आपको यहाँ पर अडानी पावर के अंदर लोअर सर्किट से अगर शेयर बाहर आता है तो डेफिनेटली आप यहाँ पर प्रॉफिट बुक कर सकते हैं। और साथ ही साथ अगर आप अडानी पावर के अंदर फ्रेश पोजीशंस बनाना चाहते हैं तो राइट टाइम आने पर जब अडानी पावर का शेयर्स वापस बुलिश मूवमेंट में आ जाएगा तब आप इसके अंदर एक फ्रेश एंट्री ले सकते हैं। जैसा कि आप देख सकते हैं मैंने यहाँ पर आपको day wise candle stick chart open कर रखा है, जिसमें सबसे पहले अगर हम अडानी प्राइ अडानी पावर की प्राइस देखें तो यहाँ पर एक सौ चौदह रुपये नब्बे पैसे पर इसकी करंट शेयर प्राइस हमें देखने को मिल रही है। और अगर आप यहाँ पर पिछले वन वीक का चार्ट भी देखेंगे तो कंटिन्यूसली आपको यहाँ पर लोअर सर्किट लगते हुए देखने को मिल रहे हैं। साथ ही साथ यहाँ पर जितने भी सेंटिमेंट्स है वो भी हमें यहाँ पर नेगेटिव होते हुए देखने को मिल रहे हैं। आरएसआई भी हमें अब हमें यहाँ पर ओवरसोल्ड जोन में जाते हुए देखने को मिल रहा है। तो ओवरऑल अगर आपने अडानी ग्रुप के शेयर्स के अंदर इन्वेस्टमेंट कर रखा है तो आप यहाँ पर लोअर सर्किट ओपन होने का वेट करिए, उसके बाद आप अपने फाइनेंशियल एडवाइज़र से कंसल्ट करने के बाद में और अपनी खुद की रिसर्च करने के बाद में यहाँ पर डिसीजन ले सकते हैं। हालांकि अगर हम अडानी पावर के मोमेंटम को चेक करें तो अभी भी आपको यहाँ पर मिड रेंज के मोमेंटम देखने को मिल रहे हैं, शॉर्ट टर्म, मीडियम टर्म और लॉन्ग टर्म में। तो डेफिनेटली यहाँ पर अगर लोअर सर्किट से शेयर बाहर आता है तो बहुत से इन्वेस्टर इसे खरीदने के लिए भी यहाँ पर बहुत ज़्यादा एक्साइटेड हैं। तो यहाँ पर सारी चीज़ें तो हमें एक्सपायरी के सेशन में ही क्लियर हो पाएगी। जो यहाँ पर नेक्स्ट वीक रहने वाला है वो अडानी ग्रुप्स के शेयर होल्डर्स के लिए काफ़ी ज़्यादा इंपॉर्टेंट रहने वाला है। तो सारी इंपॉर्टेंट न्यूज़ को कवर करेंगे हम, तो आप हमारे चैनल को सब्सक्राइब कर सकते हैं। साथ ही साथ आप हमारे Telegram Channel को भी ज्वाइन कर सकते हैं, वहां से भी आपको share market की हर एक छोटी बड़ी अपडेट्स कंटिन्यूसली बेसिस पर प्रोवाइड करी जा रही है। लिंक आपको डिस्क्रिप्शन बॉक्स में मिल जाएगी, वहां से आप हमारे Telegram Channel को ज्वाइन कर सकते हैं। चलिए दोस्तों, उम्मीद है आपको वीडियो और अपडेट पसंद आई होगी। अगर आपको ये वीडियो पसंद आई है तो इसे लाइक और शेयर करना ना भूलें, साथ ही साथ चैनल को सब्सक्राइब कर लें। मिलते हैं नेक्स्ट वीडियो में अनदर किसी इंपॉर्टेंट अपडेट के साथ। तब तक के लिए स्टे कनेक्टेड, स्टे अपडेटेड।